कि नवास्कार पाकिस्तान की कोई पॉलेसी इस समय सही चलती दिख नहीं रही ना उसकी इंटर्नाशनल पॉलेसी ना उसकी दिफेंस पॉलेसी कोई पाकिस्तान की नाक में दम कर रखा यानि यह गौर्मेंट की और एक तरफ आर्मी चीफ जो कुछ बोले अब तक नहीं है लेकिन हाँ एक एक फाइल इंटरफिरेंस पूरा है उनकी पैनी नजर है पाकिस्तान के डेवलाप्मेंट्स पे और वहां के जो आयसाई चीफ है जिनके बारे में अकसर अकसर आदिल राजा बोलते रहते हैं कि बिमार पड़े रहते हैं कुछ दवाई यहां खांके पता नहीं कौन से पाकिस्तान की इंटरनेशनल पॉलिक्सी है कि सहस्ता तेल वो मांगता है रशिया से और टैंक्स देता है यूक्रेन को अभी टैंक्स दिये बेस्ट के प्रेशर में ताक्की एट मिल जाए इसी वाद करने के लिए हमाई सब महरी सरकारी जी है इनको इंटरफिक्शन की कोई सब्सक्राइब कर दिया कोई उसके साथ नहीं खड़ा है पिर भी टैंक्स उग्रेन को देता है सश्ता तेल मंता रशिया से इस पर मुझे एक कहावत याद आती है वक्त पढ़ने पर गदे को भी अपना बाप बना ले आ पड़ता है तो वो डिपेंड करता है इस से जरूरत है किस से काम निकलवाना है उस वक्ट जो है वो भू जाते है तो तो दाट सिग्जाट्ली वाद इस जहां से काम निकलेग आप कितने लोग उनको सपोट करेंघी लाइक मोस अदी अवी एक टिकना अवे धिर हैं उति तो नहीं करेंगए सपोर्ट पर कर दे में आप दूबे में तो वो जब और जो कहते है न ना भू रही होते हो तो आप ऑथ जागी सहारा मिल जाए आपके से मिल जाए तो आप द तरीके से चलते हुए इन्होंने बहुत सारे काम और किये अभी हाल सौधेर एविया के पास पहुंचे पैसे मंगने हैं उसने कित्ती बार तो मैसे मंगोगे मुझसे आए मेफ से पहले पैसा नहीं आ रहा और ट्री बिलियों डॉलर से उपर जा नहीं रहा है अगले करीब जानी थी कि एकॉनमी गिरती जा रही है हाओ दू यू ठीक कि क्या कभी राइटेंस से कितना चल साथता वह उसमें जिसे बुद्धना मनी ओडर एकॉनमी उससे कितना चन तक एकॉनमी चल पाएगी और हमें तो लग रहा है कि खाने के लिए कुछ है नहीं और इस साल पाकि तो इस वक्त पूरी दुनिया में ही महंगाई कमें कौंगी मुझे इंडिया कहता नहीं पता पर आइफिल इंफलेशन रेक इन कैनिडा मुझे भी या दिख रहा है तो हम लोगों के लिए मुझे तो नहीं पता कि लोग कैसे सर्वाइब कर रहे हैं इन पाकिसान विज पाकिस्तान में उसका एक बड़ा रोल है एक औरमी को इस लिबल के ताने में इक रैडिकलाइशन दूसरा आग्मी तीसरा पॉलिटेशन ऐसे जिनको यह फरक नहीं पड़ता है फरक पड़ता है कि मेरा इलाज अमेरिका में हो जैसे अपनी बढना पड़ता रहे है उनका नहीं पड़ता पाकिस्तान कहाता जाए पापना ये भी खेटेंगें पस इन पॉलिटिशिंज का क्या क्या कि रडिकलाइज़ेशन का बहुत बड़ा गोल है और इसे पॉलिटिशिंज जो रडिकलाइज लोग हैं उनको इस्थेमाल करते हैं न अपने पॉंस की तरह के जहां पर उनकी चीज नहीं हो रही होती है तो सब्सक्राइज के लिए उनको जहाद के लिए या उनको भड़का कर भेज़ दिया करो ताके फिर वो डिस्टिर्मेंट रहे हैं आम इंसान कुछ नहीं कर सकता है आई रों नो किस तरीकी से पाकिसान को चेंज किया जाएगा I guess there has to be a civil war क्योंकि आप देखरों कब से एक लो खाएंगे वो खाएंगे आपके आम इंसान मुझे तो नहीं लगता कि कोई हैसी है आपकी आप कुछ कर सकते हो हां सबकों भी आप निकल के आगवे इम्रान खान के लिए क्या हो गया है what difference does that mean? और भेज देंगे लोगों को लठी चार्ज करने के लिए भेज देंगे वह प चंजटों में चंजटों में चंजटों में और कब से किया हुआ था वो तो अब लोगों के अंदर अवेरनेस आगी है विद आर्मी क्योंकि अब खाने के लाले पड़ रहे हैं और वाकई में जब लोग भूख से सड़कों पे मरेंगे रोहिजी then people are really going to get violent पिर इनके घरों में भी घुसेंगे और इनको घरों में इसे भी निकाल निकाल के मारें और यह वो चुका है कौन सी जगाती मैं देख रही कि उसनिन अभी पिछले साल की बात है कि वो कौन सा पॉलिटिशन उसके अगर के अंदर घुस गयते हैं अफ्रिका में कोई जब करें तो इम्रान खान यह चाहते क्या है साफ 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 पता दे पाकिस्तान से कुष्मनी निकानी है कुछ क्या करना है पाकिस्तान को उस लिवल पर आचुके हैं जो भी शिरीन के पिलाफ कुछ नहीं कर पारी है जाहें के खिलाफ एड्मिस्पेशन को नहीं कर पारी है और यह इंप्यूडेंट ली हर हर ऑगनाइज़ेशन को यह हर गोवर्मेंट के हर एदारे को हर हर सेबुते एक विबिन को चाही जोडिश्यरी और लेजिश्य लेश्यरों सब को ठेंगा दिखाके बढ़ा हैं देखेंगे आप मिझा एक डूब के बारे में और में मैं मैं सालह बड़ी अची रेती हूं उनका एए है के हम तो डूब हैं सब को साथ मिलें डूबगेंगें तुम सब लों हैं बरबाद कर जाओंगा गर मुझे बरबाद किया तो व एक जित पढ़ गया है कि गदी है, उसको छोड़ना नहीं है, and he is popular, मैं यह थोड़ी कहूंगी, जिस तरीकिसे हवाँ को अपने पीछे लगाया हुए, he is the popular one and he looks like, कि उन पर बड़ा जुल्म हो रहा है, right? हाला कि जब यह भी थे power में है, तो इनके हाथ में poverty, इनों ने क्यों नहीं आरेस्ट करवाए, क्या यह सुर्फ एक, इमरान खान नहीं करप्शन की है, क्या इन लोग ज़रदारी ने कोई करप्शन नहीं की थी, नवाज चरीव नोगें कोई करप्शन नहीं की थी, मेरिम अवाज दूदशन के मेरेघू है केसिसी ठीजीन वाज़ और सब्सक्राइब, वह तो अभी ही तो अहीं की किसी थी नहीं है कुछ 찾 दे अभी भी उनों की प्रापरटी सो हाथ मुट में नवाज शरीक को ठाके देख लो अब जल्दाजी को जेल वगएरा गये इन लोगे ने टाइम करा मगर इनके खजाने तो वहीं पड़े हैं ना इनकी जनेरेशन्स टू कम पाकिसान में लोग हैं उनकी जनेरेशन्स बैड के करदा उतारेगी नहीं और पूरिहादद यह है कि पाकिस्तान के लोगों को यह चिंता भी नहीं है कि वो ना क्या वाला है एक बार आप से प्रेखो तो इसलाम खत्रे में हैं बस सब के सब चुप जाते हैं बस उसके बार कि क्यों को को पर नहीं बढ़ता के रोटी मिलरें नहीं सबके सब इसलाम दुशनाना में लग जाते हैं यही हो रहा है पिछले तीस साल से जो जिस त्रीकिे का यह मोहल आपने देखcé पाकिस्तान में जब आ रहती थी, कि महुल देखा होगा आपने, क्या ये मौलाना लोग वाकरी में इतने पावफुल है पाकिस्तान में कि उनके खिलाफ कुछ भी हो सकते हैं? नो ये आपने पावरफुल हाँ, हो तो है, क्योंकि वो इसलाम जहाता है, रिलिजिन जहाती है, उसके आगे आप कुछ बोल नहीं सकते हैं, अगर आपने मौलवी के खिलाफ कुछ बोला है, तो फत्वा इसू कर देगा फॉरण, तो ये तो काफिर हो गई है, ये तो काफिर ह खारिज है, उसका मतलब है, उसका खात्माआप करना पढ़ेगा आपको, so इसलाम खतरे में दरुपाकिसान में नहीं है, I mean इसलाम तूझा है एंडिया में आपको नहीं पता इसलाम कितना खतरे में है, इसलाम ऐसा तो लग रहे है कि मुसलमानों की जने साइड हो कल मैं इस पे शो किया है उस पर मैं पिंकी पीदनी बनके बैठी ती इसके साटायर किया था मैं इसलाम तो रजभा खतरे में तो इस तो इसे मुल्क में आके क्यों बैठे हो जहां पर आपको पता है यह फ्रीडम आफ स्पीच ह वो अपनी बाइबल जलाने में उनको तो मिनिट नहीं लगते तो आपको क्यों वो करेंगे not even a Muslim country, this is a democratic country, secular country अरे इसलाम हर जबा खत्रे पे है आप वहां के पाकिसानियों क्या बोल रहे हैं आप यहां पर देख लो ना, यहां पर आ जाते हैं सड़क पे पॉरन मैं ने देखा है कि बुड़े बुड़े लो, यहां तक हुआ है कि उठाके हाथ उठाने के लिए उस पर तियार हो तो यह इसलाम का चूरे ने जब तक यह बेजना बंद नी करेंगे और एक सही लीडर आएगा जो जैसे कि अब आप देखें साथियारब में, MBS ने क्या-क्या नहीं कि अड़ना दिया ना MBS की खिलाब निकले है पाकिसान कितनी इन लोग उने प्रोटेस्ट की है कोई निकला, नहीं निकला ना में फ्रांस के लिए उस अब निकला है सड़ निकलो ना MBS की साथिया वाले ही निकल के दिखात दे ना जरा बहार, साथिया रभ में, कि आगे इसलाम हमारा खत्रे में डाल रहा है, इसलाम की जो जहां से स्टार्ट हुआ, बेसिकली इसलाम, और वही जगह पर जाकर इंडो होगा, वही जगह इसो खत्म करी, पहली जगह इसलाम होगा. प्रिस्मस बैसे तो कहने के लिए तो मिलती है अबदाली में उंको पाकिस्तान के सब तो पाकिस्तान के ब़ूरी मिलती है गाजी अर्ट इस को तेर चेनर कि तो पाक्स्तान करनाटक का या करनाटक से पारकिस्टन करनाट इस अंती तेगे परक दाजं के पबलानों कुछ का यह नहीं राइट वो निया निया मुल्क बनाए अब उनको आइडेंटिटी क्रैसिस यह हुआ वह समझ में निया रहा कि हम अपने कौन से एंसेस्टर को मानने के अब वह हिंदूों को मानना नहीं चाहते हैं हाला कि उनके एंसेस्टर से आथ तो सारे इंडिया से रहे ना आप लोग कैसे मान लें वह तो उनको बाप बना लिया जो उनके बाप थे भी नहीं अपने मुल्क में भी जो अच्छी चीजें अगर आप देखोगे हमारे जो सिंगर्स अगर है अब थोड़ी उनकी कदर करनी शुरू किया या एक्टर्स की पहले तो उनकी भी कोई कदर नहीं करता पाकिसान उनकी कदर तब होती जब इंडिया जाते थे वो इंडिया उनकी कदर होती थी वर नहीं आते फस नंको कोई खास नहीं डालता था पहले यह जब तक आते बसका पानी क्या आप देख लो अधनान समी रहत पते लिए कोन से हमारे सिंगर्स हैं जो इंडिया गए और इंडिया ने उनको accept किया है कितने singers इंडिया से यहां आके का निगा रहे हैं नहीं ना आप अपने लिए आप दूसरों को opportunity देते नहीं हो जहाँ opportunity मिल रही होती है उसको भी रोख लेते हो अपने पेर पर खुद कुलाड़ी मार रहे हैं यह अपने आपको खुद ही तेरे इंडाल के आलगा देंगे अपडेट हीएगा अपने कंट्री में कितना इसलाम के खिलाफ काम हो रहा है उस पर सब चुप जाते हैं बहुत सारे ऐसे काम दिखते हैं जो कि इसलाम की खिलाफ होते दिखिए हैं पाकिस्तान में कोई नहीं बोलता है पता नहीं आपको पूछने चाहीं कि अगर पाकिस्तान को सोधार ना है तो क्या उसे सेकुलरिजम की जरुद है या इसलामिक कंट्री है कि भी सोधार सकता हो मुझे आपको जो अब एक पाकिस्तान यों को एक डिसाइड करना पड़ेगा कि आप या तो डिमाकरी सेकुलरि होता सब कुछ है और यहीं कि सब कुछ होता है अगर एलकोहल है प्रोस्टिटूशन है यह ड्रग्स है तो वो ऐसे नहीं होती है यहाँ पर उससे बढ़ चड़कर हो रही हो थी क्योंकि उस पर कोई उसे कोई लॉट हूँ बनावा है तो प्रोस्टिटूशन अगर हो रही है तो वो रही है तो अगड़े दिन दारू नहीं मिलेगी तो अभी पीलो जितनी पीलो आपकी मरी प्रूरी वादेगी ये तो हिपाक्रिसी तो मैं कहती हूँ ना मुनाफ़क को कुछ शर्मा आ जाती है कि किती मुनाफ़क कौम है ये जो सब कुछ आपका माँ पर हैं मगर आपने वही दिखाना हैं नहीं हम इसलाम के अंडर हैं या तो आप शरीयल कंट्री ले आएं मिल्कुल ठीक है ना जैसे अफगानिसान नहीं किया है वो ले आओ क्यूंकि बहुत सारे पाकिसान फेवर में थे ओ अफगानिसान में तालिवान आ गए तो वो कर लो जैसे अभी मुझे उसे निक बंदा आगे कहता है वो बड़ा घुस्से में है कि महां पर सौदी अरब में थेटर्स कोल दिये और यह सारी चीज हरकते हो रही हैं मैं तो पाकिसान में तो थेटर्स खुले वह हैं वहां की नहीं बंद कर रहे हैं उनकी म जो को देख रहे हैं और वो क्याए नहीं करना की नहीं कि आके रहे हैं नहीं रहे हैं यह के रहे हैं बीच में रहा के और skilled Ś hypertension को बंद करो स्कूल करो शरीय लो हो जिसने चोली कि उसके हात काटको समझ भिये जिसने कुछ का रख कर ऑटको ड़ा दो सड़कों और रहे हो नु यह शरीया ले करो वरना पर डिमाप्रसी सीरी सीरी चलाएगी, that's all they can do. इस पूरे गेम में, TLP कहां टिकती है, कहीं TLP या extra constitutional power बन चुकी है, जिसके किलाब अच्छी कोई नहीं ले पारा, इमरान थान में लेनी कोशिश की थी, कई पुलिस वाले और मारे गाया, और कोई अब तक उसमें रस नहीं हो, वो पुलिस वाले माने में. और TLP को लाने वाले वो यह न, ये, they use them as their pawns, और वो, जासके, for example, मैं देती हूं, यूएस ने तालिबान को यूज करने कि उसको कोशिश की थी, तो वो ती अगले में पढ़ गें, the same thing is happening with TLP, उन्होंने अपने उसके लिए लेकर आये थे, कि हम इनको अपनी कटकुत्री बना, कि इनको इस्तवाल करेंगे, किस तरीके से, मगर they have gained momentum now, तो वो अपनी अपनी उसमें पावर बनते जा रहे हैं, और ये, अगर उस, इम्रान खान के दौर में, जब इनको काम करने के लिए, but they had to goodness take ने पड़े थे इनके सामने, so अगर ये जमाने आपको control कर रही हैं, तो आप कहां जाओगे, where are you going to go, or TLP तो आप छोड़े, जमाते इसलामी, जमाते इसलामी is a total different, it's a Muslim brotherhood, it's a total different kind of thing, उसमें जाहिलोग नहीं है, उसमें आपको lawyers मिलते हैं, उसमें आपको doctors मिलते हैं, उसमें आपको teachers मिलते हैं, and they're not only in Pakistan, they're all over the world, उनकी तो और भी जादा stronghold ह और वो इस तरहां से नहीं आते सबकों पर निगलके, नहीं नहीं, वो आपके education system में है, वो आपकी government में घुसे में है, वो वहाँ से अपने इसलाम का कीड़ा जो है ना खुसेड रहे होते हैं, तो इस नहीं जो जाहे लोग हैं, जिनको पता नहीं है, पड़े लिखे लोग आरि मखड़ा बैटें और वहाँ नहीं आपको यहाप इसर यहाप सेड़ और मसूद असर यह वाम घूऋ ख़ाए शूदयर हैं, श्बम दिलवा ते हैं, कुद भूने नहीं हम लिए आपक गो वहाट्चे आपको सब्सेट नहीं पतारियों बहे हैं, शाह को बात्चे तो अल्लामिया ने औरतों को जो बनाया, right? अल्लामिया सोच रहते हैं, अच्छा, मैं कैसी चीज बनाता हूँ, जिसको बड़ा कुपसूरत बनाऊंगा. उसके बाल भी बड़े खुफसूरत बहुँगा, उसकी बड़े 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 अच्छी बनाऊंगा, उसको बड़े अच्छे चे जव बनाऊंगा, और पिर उसको रिप्रोड़क्शन का सिस्टम में दे दूँगा, जिसके पीछे सारे मर्द भागेंगे. तुम्हारे पास तुम्हारी शरम का है जिसको प्रोटेक्ट करना है तुम्हारी नहीं तुम्हारी नहीं तुम्हारे महले की तो तुम्हारी नहीं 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 तुम्हारी नह जो लिएक्शन का शोई थो तो I feel very good कि अब देखें दूसरे लोगों को दिख रहा है चंद लोगों के पास सेंस है मगर वो ऐसे मुलक में बेटे हैं जहां पर वो खुल के बोल नहीं सकते हैं अगर आप डिमॉक्रिसी ले ओना पाकिसान में मैं आपको गैरेंटी के साथ बोल और जब भटेगा देन आपको दिख रहे हैं एरान में क्या हो रहा है सेव दिंग इस गड़ना है अफगानिक्सान से पुछ बैक आएगा यह आएगा और एक चीज यह अभी पिछले दो साल में यह जब से वह करनाटक वाली कॉन्टिवर्शी नी तब से एक चीज तो अगर मैंडेटरी नहीं है तो अल्लाम यह ने तो सही बनाया उसको यह मौला ना उन्हें और वो लोग जो कि इससे पैसा कमाते हैं उन्होंने गलग तरीके से बज़त किया यह बात सही मान रहे हैं मैं ही समझती हूं कि अल्लाम यह ने जो टैक्स हमें भेजा है ना उसमें बड़े कंफ्यूज से उन्होंने कोई चीज क्लियर ली लिखी निए एक आया तो टाया आप उसके दस माई ने निकल सकते हैं अब जो हिजाब की वो चीज है अब सारी सारी मुस्लिम ओरतें क्यों ड़कती है चंद में चांद आपने इस पर आपकी ने नहीं सिर्फ आपों का पर्दा है तो भृए अल्लाम यह ने चीज क्लियर लिखी ही नहीं और जब आपको जहांकि पता चलता है in the history कि यह जो सर पे ओड़ना जो है कि काफी सारे factors सब्सक्राइब आप एक रेगिस्तान में आपके मिडल इस में जहां से इस्साम चड़ा था तो वहाँ पर और तो गया मद भी मूबे उढ़ाखते थे जस्ट वी कर्ण सेंस्टॉम्स राइट यह एक वह चीज दूसरी चीज यह होती थी कि बैक इन देज जो तवाइफे होती हैं एक्शुली वह बुर्का लेगे बाहर निकलती थी ताकि कोई उनको रेकिगनाईज नी करें यह वी एक फैक्ट हैस्ट मगर यह जो जो डिफ्रेंस था ना यह बात जो वह था कि और तो ने सर पे कवर क्यों करना है वह इस ऐसे था कि मुसल्मान औरतों को लॉन्टियों को डिफ्रेंशीट किया जा सके क्योंकि लॉन्टियों को उस जमाने में हरास करते थे यह मुसलिम लोग उमर थे या अली थे तो पिर मुसलिम औरतें भी कर रही हो रही थी हरास उन्होंने का कि नहीं हमारी मुसलिम औरतें हरास नहीं हो तो औरतों से को मुसल्मान औरतों से कि अपना सर ढखो और लॉनियां दुहां टॉपलेस भूम रही होती थी, लॉनियों को तो शर्ट पैननी की जाज़त नहीं थी, right? So this is what exactly what it was. मगर ये चो एकदम से दुबाय से हवा देना शिभू कर दिया है, नहीं लोगोंने, हिजाब is a choice. हिजाब is only a choice in a secular democratic country. In a Sharia law country such as Iran, Afghanistan और Saudi Arab में भी था, हिजाब was not a choice. It was forced. Because that is in the Sharia, क्या आपने ओ करना है? So ये जो सारी आपके इंडिया वेटी कह देंगे, हिजाब is a choice. क्योंके इंडिया चोइस एता है, ना? There is a choice because of India. Canada चोइस एता है, that's why there is a choice. आपके इसाब नहीं देता है, a choice. Right, right, right. Thanks a lot, Mehli ji. Thanks a lot for joining और उमीद है. एक discussion और करेंगी अभी पिले. Namaskar, दन्यवाद. Thanks a lot.